हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आप लोगों के लिए प्लांट के कीड़ों से बचाने के लिए बहुत ही ज़रूरी जानकारी लेके आई हूँ, तो ध्यान से पूरा वीडियो को देखते रहिए। तो ये देखिए, जो सफ़ेद रंग का कीड़ा है या कोई भी कीड़ा जिसे चींटियों का अटैक, लाल चींटी मिट्टी को एकदम तरह खराब कर देती है। और अगर आप Gardening करते होंगे तो ये सब प्रॉब्लम आपको कभी न कभी ज़रूर देखने को मिलता है। और ये जो वाइट रंग का मिली बग होता है ये बहुत खतरनाक होता है। सबसे ज़्यादा ये गुड़हल के प्लांट पे देखा जाता है और जिस पौधे पे जाता है समझ लीजिए पूरे पौधे में फैल के और पौधे को एकदम खराब कर देता है, क्योंकि ये क्या करता है, पौधे से उसका न्यूट्रिशन ले लेता है। जो पौधों को अपनी विकास के लिए ज़रूरी होता है वो पौधों से ये खींचने लगता है और जब ये पौधों में लग जाता है तो फिर ये पौधों को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देता है। तो इसको कैसे भगाएं उसके लिए आज मैं आप लोगों को दो तरीका बताऊंगी जो कि आप आराम से घर पे बना सकते हैं, कर सकते हैं, आपको बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है। एक में आपको थोड़ा सा मार्केट लाने की, मार्केट जाके लाने की ज़रूरत होगी, नहीं तो हो सकता है कि वो चीज़ें आपके घर पे अवेलेबल हो। तो जानकारी के लिए हमारे वीडियो में बने रहिए। तो देख रहे हैं दोस्तों कि ये जो है ये मिली बग है, कितना ज़्यादा ये इस प्लांट पे अटैक कर रहा है। छोटा सा मिली बग पूरे प्लांट में जाता है और पूरे प्लांट को ये क्या करता है, डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देता है। ये देखिए, और जहाँ ये ध्यान रखिए, जहाँ आप लोगों ने देखा होगा मिली बग आता है और वहाँ चींटी जरूर रहती है, क्योंकि चींटी कहाँ लगती है, जहाँ मीठापन होता है और इसके पास मीठापन लिए होता है, इसलिए जहाँ चींटी होती है वहाँ मिली बग होता है। तो इन आपको दोनों को हटाना पड़ेगा। तो इसके लिए क्या करना है आपको, ज़्यादा टाइम मैं आपसे नहीं लूँगी। इसके लिए आपको क्या करना है, गौमूत्र। अगर आप गौमूत्र को क्या करिए, उसको लाइए और दो चार दिन हफ्ते भर उसको रख दीजिए। ये जितना पुराना होता जाता है उतना ही अच्छा माना जाता है। तो उसको क्या करिए, स्टोर कर लीजिए एक हफ्ते के लिए। अगर आपको ज़्यादा आपके प्लांट खराब हैं तो आप तुरंत ही उसको अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन रख के अप्लाई करेंगे तो और ज़्यादा अच्छा है। तो आप गौमूत्र को क्या कर सकते हैं, स्टोर करके भी बाल्टी में या किसी डिब्बे में स्टोर करके रख लीजिए, बहुत ही ज़्यादा कारगर है। तो देखिए, एक भाग गौमूत्र है तो उसमें दस भाग पानी मिलाइए। क्या करना है, एक भाग, जैसे एक बोतल ये गौमूत्र है तो इसमें आपको क्या मिलाना है, एक भाग गौमूत्र में दस भाग पानी मिला लेना है और इसको क्या करना है, अपने पौधों पे स्प्रे करना है। अब स्प्रे बॉटल अगर आप नहीं बना सकते हैं तो आपको क्या करना है, प्लास्टिक का बॉटल, जो पानी पीने वाला बॉटल आता है, उसके ढक्कन में क्या करिए, पतला पतला छेद कर लीजिए, सुई से छेद कर लीजिए या फिर सुई से थोड़ी मोटी सुई से छेद कर लीजिए। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आपके पास सुई भी नहीं कुछ नहीं हो तो पतला वाला जो चाकू का नुकीला पार्ट है उससे हल्का हल्का छोटे छोटे छेद बना दीजिए।
और उससे क्या करिए, अपने पौधों पे स्प्रे कर दीजिए, बहुत ही कारगर होता है और आपके पौधे आप देखेंगे बहुत जल्दी सही हो जाता है। लोग सोचते हैं कि मतलब गौ माता को ऐसे ही टहलने के लिए छोड़ देते हैं खरीद खरीद के। शहरों में मैंने देखा है कि गाय तो है लेकिन क्या कर दी है, छोड़ दी है। तो इतना समझ लीजिए गाय का गऊ, गऊ का मूत्र, गऊ का गोबर सब कुछ एकदम अमृत है। तो अगर आपके पास गाय का बछड़ा भी है तो प्लीज आप उसको बांधिए और उसका मतलब मानती हूँ दूध नहीं दे सकता है लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसा दे सकता है जो आपके खेत के लिए और आपके Gardening के लिए अमृत है। तो प्लीज इनको सिक्योर करिए, इनको ये नहीं कि आप हटा दीजिए। अगर आपको हटाना ही है तो फिर आप गाय भैंस को पालिए नहीं, क्योंकि ये भी एक महापाप है कि आप छोड़ दे रहे हैं, वो दर बदर भटक रहा है, लोग मार रहे हैं, तो ये बहुत ही पाप है, ठीक है ना। तो ये देखिए गौमूत्र है, गौमूत्र का कलर है। अगर देसी गाय का गौमूत्र मिल जाए तो उससे अच्छा कुछ भी नहीं है। देसी गाय का गौमूत्र बहुत अच्छा है, लेकिन आजकल हाइब्रिड वैरायटी की गाय आने लगी हैं तो कोई बात नहीं, वो भी काम करेगा, लेकिन हाँ देसी गाय की बात अलग है। तो आपको क्या करना है, स्टोर करके रख लेना। एक तरीका मैं और आपको बता रही हूँ, इसमें आपको क्या करना है, जैसे आपके घर में होगा, अगर आपके घर में सैनिटाइजर होगा, सैनिटाइजर समझ रहे हैं ना, जब कोरोना आया था तो उसमें सब लोग सैनिटाइजर ले रहे थे, नहीं तो आप किसी मेडिकल स्टोर से ले लीजिए, बहुत सस्ता मिलता है और एक से बॉटल सैनिटाइजर आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। तो उसमें क्या करना है, सिक्स ड्रॉप, छः बूंद, छः सिक्स ड्रॉप या छः बूंद आपको क्या लेना है, छः बूंद आपको सैनिटाइजर का लेना है। प्लस उसमें क्या करना है, आपके घर में हैंड वॉश होगा तो हैंड वॉश का भी क्या करना है, थोड़ा सा मतलब दो तीन ड्रॉप उसमें क्या डालना है, हैंड वॉश डालना है। ये कुछ पौधों के लिए बता रही हूँ, ज़्यादा करना है तो आपको उसका संख्या बढ़ा देना है। छह ड्रॉप क्या लेना है सैनिटाइजर, और आपको क्या लेना है सिक्स ड्रॉप क्या लेना है, या फिर दो तीन ड्रॉप, मतलब कितना निकलता है थोड़ा सा आपको क्या लेना। चलिए मैं चम्मच के हिसाब से बताती हूँ। आपको क्या करना है, दो चम्मच सैनिटाइजर लेना है और उसमें डालना है कितना, उसमें तीन चम्मच आप क्या डाल दीजिए, ये उसमें तीन चम्मच हैंड वॉश डाल दीजिए। और उसके बाद फिर क्या करिए, एक बाल्टी पानी में या एक बाल्टी से थोड़ा कम पानी में घोल लीजिए और उसको क्या करिए, अपने पौधे स्प्रे बॉटल में भर के, स्प्रे बॉटल कैसे बनाते हैं मैंने आपको बना बता दिया कि आपको क्या करना है। मान लीजिए मैं आपको बता देती हूँ, मान लीजिए ये क्या है, आपका पानी का बॉटल है, मेरा ड्राइंग उतना अच्छा नहीं है, तो पानी के बॉटल में क्या करिए, चक्कू से ऐसे छेद छेद कर दीजिए। तो अब, अब जब आगे होगा तो ये पानी के बॉटल में क्या हो जाएगा, ये पानी की बॉटल में है जो है छेद छेद रहेगा, तो जब आप इसको दबाएँगे तो इधर से क्या होगा, पानी फव्वारा निकलेगा। तो आपको मार्केट जाने की जरूरत नहीं, घर पे आप अच्छे से स्प्रे बॉटल एकदम सस्ते में बना सकते हैं और अपने पौधों को कीड़ों के अटैक से बचा सकते हैं। वीडियो आप लोग को कैसा लगा अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। धन्यवाद। राधे राधे।